नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Manohar ki rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं एक नए तरीके से पुलाव की रेसिपी। तो देखिए कैसे बनाई है मैंने। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत ही झटपट बनकर तैयार होता है ये पुलाव। पुलाव बनाने के लिए सबसे पहले मैंने बासमती चावल लिए हैं। ये एक कटोरी चावल है। इनको साफ़ पानी से धोकर 10 मिनट के लिए भिगो देंगे। अब एक कुकर में देसी घी डालेंगे। देसी घी में पुलाव बहुत अच्छा बनता है। आप चाहें तो तेल भी ले सकते हैं। घी को गर्म होने देंगे और इसमें जीरा चटकाएंगे, दालचीनी और तेज़पत्ता डालेंगे। यहाँ मैंने थोड़े से काजू लिए हैं, इनको भी भून लेंगे। हरी मिर्ची डाल देंगे, बड़े कटे हुए प्याज डाल देंगे, गाजर डाल दी है कटी हुई, एक कटोरी मटर डाल देंगे और सारी सब्जियों को दो मिनट के लिए हम घी में भून लेंगे। आपके पास जो भी सब्जियां हो आप इसमें डाल सकते हैं। गोभी है, आलू है, टमाटर है, सारी सब्जियां पुलाव में चलती हैं। दो मिनट के लिए हम भून लेंगे अच्छे से। अब इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और फिर से सारी सब्जियों को भून लेंगे। बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होता है पुलाव। अब इसमें एक चुकंदर डाल दिया है, इसको मैंने घिस लिया था। इससे इस पुलाव का कलर बहुत ही अच्छा आता है। चुकंदर हमारी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, हमें किसी भी तरीके से इसे खाना चाहिए। ये देखिए, चुकंदर डालते ही हमारी सारी सब्जियों का कलर चेंज हो गया है। अब जिस कटोरी से हमने चावल लिए हैं उसी कटोरी से दो कटोरी पानी डाल देंगे और जो चावल हमने भिगो के रखे हैं उनको भी डाल देंगे। अब चावल को हम सब्जियों में मिक्स कर देंगे और कुकर का ढक्कन लगाकर एक सीटी आने तक पकाएंगे। दस मिनट में पुलाव बनकर तैयार हो जाते हैं। ये ठंडा होने के बाद हम खोल लेंगे कुकर का ढक्कन। देखिए हमारे खिले खिले पुलाव तैयार हैं। इस तरीके से आप भी बनाइए चुकंदर के पुलाव और अपने पूरे परिवार को खिलाइए। और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।